ग्रहमंतिन नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि आज हमारी सेना के शौरी और वीर्ता का दिन है दो साल पहले आज ही के दिन सर्जिकल स्ट्राइक में जैसे मुहम्मत के ठिकानों पर सेना ने फत्य हासिल की थी ग्रहमंतिन नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि फता हासिल करने वाले वीर्ट सेनिकों को नमन है आज उनके शौर और वीर्ता का दिन है उन्होंने ममता बेनर जी के इस कूटी से गिरने पर संज कस्त हुए कहा कि ममता के गिरने का समय आ गया है धन्यवाद उन सिपाहियों को जिन्होंने उन्हें बचाया नरोत्तम मिश्रा ने अरुन यादव के ट्वीट पर बयान देते हुए कहा कि बीजेपी की पंच निष्ठाओं में गांधी जी है अब कॉंग्रेस में अरुन यादव जैसे लोग बचे कितने हैं राहुल के तो पिता भी अच्छे नेता थे बंद को लेकर उन्हें कहा ट्रेड यूनेन वालों के द्वारा बंद है लेकिन अभी उसकी जानकरी नहीं आई है रसोई यूजना बंद करने पर उन्होंने कमलनात पर निशाना साज़ते हुए का कि यह दुर्भागित था कि कमलनात ने दीन दयार रसोई यूजना को बंद कर दिया था अब कोई भी गरीब भूखा नहीं रहे इसलिए पाँच रुपए में इस यूजना को शुरू किया जा रहा है बीजेपी की सरकार का लक्षी है कि कोई गरीब भूखा न सोई आज सौरी और वीरता का हमारी सेना का दिन है दो साल पहले आजी के दिन सर्जीकल इस्टाइक में बाला कोट में जैसे मुहम्मद के ठेकानों पर हमारी सेना ने पाकिस्तान में घुसकर हमला किया था उनकी वीरता को नमन और उनके सौरी को नमन करने का दिन है मैं उन्हें नमन करता हूँ दुरुभाग की तब था जब छलने वाली जब दीन दयाल रसोई पांच रूपे की प्रारंब की थी तो कम्मल्नाज सरकार ने बंद कर दिया उन्होंने सम्मल योजनाभी प्रभावित की उन्हें मद्य प्रदेश की तीर दर्शन योजनाभी प्रभावित की उसी में दीन द्याल रसो योजनाभी प्रभावित की आज मुख्य मंत्री जी उसे पुने प्रारब कर रहे है अब कोई भी गरीब भूका न रहे गरीब की थ खालि ना रहे खाली ये सोच भारती अंता पाइटी का धरातल तक जाएगा दीन द्याज जी उपाध्याजी का जो सोच अन्त के ब्यक्ति का उदय उसमें सहयक होगा यह अंतियो दय में सहयक होगा अब उनके मंत्री उने गिरा रहे हैं उनको अब समझ लेना चाहिए गिरने का समय आ रहा है वो तो धन्यवाद उन सुरक्षा कर्मियों को वरना पुने घायल हो जाती बागिन देखिए वो कांग्रेस के गांधी राहुल गांधी है हमारे गांधी महात्मा गांधी है राष्ठ पिता हमारी पंच निष्ठाओं में गांधी है जहां तक सवाल कमलनाज जी का है अब अरुन यादब जी जैसे बचे कितने हैं उस कांग्रेस में अधकान सोकार्ड तथा कतित गोड से भक्ती है रूप अलग अलग और स्वरूप अलग अलग नाम अलग अलग से आई हुए है अरुन यादब जी के पता जी भी कांग्रेस में रहे वह भी रहे और इन्हों ने तो कभी राहूल गांधी की नहीं मानी कमलना जीन है तो अब क्या मानेंगे ट्रेड यूनियन वालों के द्वारा है पर अभी तक इस तरह की कोई सूचरा आई नहीं है मेरे ख्याल से ग्यापन बगेरा देने का उनका कारिक्रम होगा तो वह कर लेंगे संगीत 300 लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक ठेलों से मेलों तक पकडंडियों से सड़कों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राजडीती से उटमीती तक दखन न आप देख रहे हैं दखल्यूर